किसान भाइयों, फसलों सब्जियों की खेती में किसानों की सबसे बड़ी सरदर्द होती है कीटों का अटैक। कीट अगर समय रहते कंट्रोल नहीं किया गया तो पूरी फसल बर्बाद हो सकती है और इसी दर से किसान अपने फसलों में महंगे महंगे कीटनाशक का प्रयोग करते हैं, लेकिन फिर भी उन्हें फ़ायदा नहीं मिलता है, क्योंकि किसान जिन पुराने कीटनाशक का इस्तेमाल करते हैं उनमें से ज़्यादातर कीटनाशक के प्रति कीट रेजिस्टेंस डेवलप कर चुका है, यानी सहनशीलता। और ऐसे में अगर आप किसी नए टेक्निकल का, नए कीटनाशक का इस्तेमाल करेंगे तो आप बहुत ही आसानी से कीटों को कंट्रोल कर सकते हैं, जो आप महंगे महंगे कीटनाशक का इस्तेमाल करके नहीं कर पाते हैं। इसीलिए आज मैं आपको एक नए कीटनाशक minecto xtra के बारे में बताऊंगा। इस कीटनाशक का इस्तेमाल करके आप अपने फसलों सब्जियों को कीटों से बचा सकते हो लंबे समय तक और अपने खर्च को भी कम कर सकते हो। तो इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि इस वीडियो में आपको minecto xtra की पूरी जानकारी दूंगा। बताऊंगा इसका मोड ऑफ एक्शन क्या है, मतलब ये काम कैसे करता है, ये किन कीटों को कंट्रोल कर सकता है, इसकी सही डोज, कीमत समेत इस कीटनाशक को लेके मैं क्या सोचता हूँ, सब कुछ बताऊंगा आपको इस वीडियो में, जो आपके बहुत काम आएगा अगर आप किसी भी तरह के फसलों या सब्जियों की खेती करते हैं तो। किसान भाइयों, इस minecto xtra कीटनाशक को मार्केट में लाया है syngenta कंपनी ने। इस कीटनाशक में आपको दो तरह के टेक्निकल देखने को मिलेगा। पहला है Cyantraniliprole 16.9% और दूसरा है Lufenuron 16.9%। ऐसा नहीं है कि इन टेक्निकल की दवाएं मार्केट में पहले नहीं था, पहले से ही इन टेक्निकल का दवाई मार्केट में अवेलेबल था, लेकिन दोनों अलग अलग था। किसी में आपको Lufenuron मिलता था तो किसी में आपको Cyantraniliprole मिलता था। दोनों एक ही साथ एक ही दवाई में नहीं मिलता था और इसीलिए syngenta कंपनी ने दोनों टेक्निकल को एक साथ मिला के इस minecto xtra कीटनाशक को बनाया है, जो कीटों को बहुत ही आसानी से और बहुत ही बेहतरीन तरीके से कंट्रोल कर सकता है। अब अगर इस कीटनाशक के मोड ऑफ एक्शन के बारे में बात करें तो देखो, इसमें आपको डुअल मोड ऑफ एक्शन देखने को मिलेगा, क्योंकि इसमें दो प्रकार के टेक्निकल डाला गया है। ये कॉन्टैक्ट प्लस सिस्टमिक दोनों एक्शन में काम कर सकता है। ये सीधा कीटों की नर्व सिस्टम को और मसल को ब्रेक कर देती है, जिस कारण कीट मर जाते हैं। इस कीटनाशक में ट्रांसलेमिनर एक्शन भी है, जो इस कीटनाशक को और भी ज़्यादा बेहतर बनाता है। इसके अलावा इसमें आपको ओविसाइडल एक्शन भी देखने को मिलेगा, मतलब ये कीटों की लाइफ साइकिल के जो चार स्टेज होते हैं, अंडा, लार्वा, पुपा और अडल्ट, इन चारों अवस्था में कीटों को मार सकता है। बेसिकली जड़ से कीटों को ख़त्म करने का काम करेगा ये minecto xtra. अब अगर बात करें कि इसका इस्तेमाल कब कर सकते हैं और इसका रिजल्ट हमें कितने दिनों तक मिल सकता है, तो देखो, आप इसका इस्तेमाल किसी भी स्टेज में कर सकते हो, चाहे वेजिटेटिव ग्रोथ की स्टेज हो, चाहे फ्लावरिंग की स्टेज हो, चाहे फ्रूट सेटिंग की स्टेज हो, चाहे फ्रूट डेवलपमेंट की स्टेज हो, मतलब आपका जब मन करे आप इस्तेमाल कर सकते हो। और इसके एक बार के इस्तेमाल से आपको 10 से 12 दिनों तक रिजल्ट मिलेगा। और अगर आप धान जैसे फसलों में इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपको 30 से 35 दिनों तक रिजल्ट मिल सकता है।
और इसकी रेन फास्टनेस सिर्फ दो घंटे का ही है, मतलब अगर इसके स्प्रे के दो घंटे के अंदर अगर बारिश नहीं आती है तो इसका आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिल जाएगा। अब बात करते हैं सबसे ज़रूरी कि ये कीटनाशक कौन से कीटों को कंट्रोल कर सकता है। उसके बाद जानेंगे इसकी डोज, कीमत और मैं क्या सोचता हूँ इस कीटनाशक को लेके। लेकिन उससे पहले कहना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाली बेल की घंटी भी दबा ले, ताकि इसी तरह के खेती से जुड़ी वीडियोज़ आपको मिलती रहे। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिए, कोई सवाल या सुझाव हो मन में तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अब वीडियो में वापस आते हैं और बात करते हैं ये minecto xtra कीटनाशक कौन से कीटों को कंट्रोल कर सकता है। तो देखो, ये minecto xtra कीटनाशक जितने भी प्रकार के इल्लियाँ है सभी पे काम करती है, लेकिन ज़्यादातर कंपनी का रिकमेंडेशन है leaf folder के ऊपर। कंपनी का कहना है कि ये leaf folder जैसे कीटों को 100% कंट्रोल कर लेता है। इसके अलावा ये fall army worm, pink boll worm, boll worm, leaf miner जैसे इल्लियों पे भी काम करता है। अब अगर इसकी परफेक्ट डोज की बात करें तो एक एकड़ में 20 एम एल दो सौ लीटर पानी में घोल के आपको स्प्रे करना होगा। जी हाँ किसान भाइयों, एक एकड़ में सिर्फ 20 एम एल दो सौ लीटर पानी में घोल के स्प्रे करना होगा। अगर प्रति पंप के हिसाब से बात करें तो 15 लीटर की जो टंकी आती है उसमें आपको 2 एम एल ज़्यादा से ज़्यादा स्प्रे करना है घोल के। इसका कॉम्बिनेशन आप किसी भी दूसरे कीटनाशक, पीजीआर, टॉनिक और फंगिसाइड के साथ कर सकते हो, बेझिझक कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये आपको 10 एम एल, बीस एम एल, पचास एम एल और 100 एम एल के पैकिंग साइज में मार्केट में मिल जाएगा। इसका 20 एम एल आपको साढ़े चार सौ से पाँच सौ रुपये तक में मिल जाएगा। मतलब एक एकड़ में आपको साढ़े चार सौ से पाँच सौ रुपये का खर्चा होगा। इसकी कीमत थोड़ा कम ज़्यादा हो सकता है, आपके यहाँ कितना इसकी कीमत है ये आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। तो उम्मीद है कि आपको यहाँ तक इस minecto xtra कीटनाशक के बारे में सब कुछ समझ आ गया होगा। अब बात करते हैं कि मैं क्या सोचता हूँ इस कीटनाशक को लेके, आपको इसका इस्तेमाल करना चाहिए कि नहीं, अगर करेंगे तो कब करेंगे। तो देखो, ये कीटनाशक मेरे हिसाब से प्रिवेंटिव में, मतलब जब कीटों का अटैक कम हो या कीटों के अटैक होने से पहले स्प्रे करेंगे तो आपको ज़्यादा फायदा होगा, आपका खर्च भी बचेगा, क्योंकि ये ज़्यादा महंगा भी नहीं है। आपको एक एकड़ में सिर्फ साढ़े चार सौ से पाँच सौ रुपये का खर्चा आएगा और अच्छे technical का दवा भी मिल जाएगा। और अगर आप इसका स्प्रे धान के फसलों में करना चाहते हैं तब तो आपके लिए ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है। तो कुल मिला के मेरे हिसाब से ये कीटनाशक ठीक ठाक कीमत में ठीक ठाक फ़ायदा दे सकता है और ये कीटनाशक अभी नया है तो आप इसका इस्तेमाल करके देख भी सकते हो। खासकर बारिश के दिनों में प्रिवेंटिव में इस्तेमाल करने के लिए आप अगर कोई सस्ता दवाई देख रहे हैं तो ये आपके लिए बेस्ट होगा। और अगर आप चाहते हैं कि चाहे आपके फसलों सब्जियों में जितने भी प्रकार के कीटों का अटैक हुआ है वो सिर्फ एक बार में एक ही दवाई से कंट्रोल हो जाए तो यहाँ क्लिक करिए। इस वीडियो में आपको एक ऐसा ही कीटनाशक के बारे में बताया हूँ। मिलेंगे उसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय जवान, जय किसान।